दोस्तों जो दूसरा मॉडल है मेरे हाथ में वो है आपका 2403N मतलब ये फोन को हाड रिसेट कैसे करना है और कौन सा की ये जो हाड रिसेट इससे हो जाएगा और जो आपके फोन का जो जियो का लोगो आता है और बंद हो जाता है तो उस प्रॉब्लम से आपको कैसे हाड रिसेट मारना है और कैसे आपके जो कीपैट स्लो काम कर रहे है वो कैसे फास्ट हो जाएगे तो दोस्तों मैं चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ तो इस तरीके से आप reset कर सकते हूँ मैं दोस्तों आप लोगों को फिर से एक बार दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आप लोगों को करना है यहाँ पे star और power की दोनों साथ में दबाना है और कुछ इस तरीके का अगर जब लोगों आपके mobile पे आएगा तो star को हम लोग छोड़ देंगे और star को छोड़ने के बाद आप जाएंगे आप जाने के बाद यहाँ पे data factory set है तो इस पे click कर देंगे और click करने के बाद आप लोगों को S पे click करना है नीचे आने के बाद S पे click करना है एस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर power की दबा देंगे power की दबाने के बाद यहाँ पर restore कर देंगे रिपोर्ट करने के बाद देख लीजिए दोस्तों कुछ इस तरीके से आपका phone जो है वो चालू हो जाएगा और आपका जो phone जो इस तरीके का logo आ रहा था वो लोगो अभटके आपके फोन के manual function में चला जाएगा और जिससे आपकी जो भी कीपैट की problem होती थी और जो लोगो आता था आपका फोन आगे नहीं बढ़ पाता था उस वज़ा से ये hard reset अगर आप करेंगे तो आपके फोन में कभी कोई problem नहीं आ सकती है बट आप एक चीज ध्यान दिजिएगा कि जो भी आपके contact हो वो आपके सारे contact जियो के sim में हो आप अगर फोन में रखेंगे तो hard reset करने से आपके जो भी फोन के data हैं वो delete हो जाते हैं तो आप लोगों को इस चीज ध्यान देना पड़ेगा तो देखिए दोस्तो ये जो है फोन अब चालू हो गया है जैसे कि लोगो जीओ का यहाँ पर आ रहा था अब ये फोन मैंने चालू कर दिया hard reset करके जो star और power key के साथ combination है इसका और इसी तरीके से आप लोगों को hard reset करना है जो आपका keypad भी fast काम करने लगेगा अब तक के लिए बाइबाइट टाटा